नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस वर्ष का जो आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया था, इससे जुड़े कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट, कुछ सेलेक्टेड पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो वीडियो है इसमें हमने कौन-कौन से मोस्ट सेलेक्टेड फैक्ट को सम्मिलित किया हुआ है 2021 का जो आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया था। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप याद देखिएगा, जो इस वर्ष का आर्थिक सर्वेक्षण सर्वेक्षण था यह कब पेश किया गया था, तो 29 जनवरी 2021 को जो है और भारत का आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 पेश किया गया। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा यह जो आर्थिक सर्वेक्षण है बजट के ठीक एक दिन पूर्व पेश किया जाता है। तो आप ध्यान दीजिएगा, जो आर्थिक सर्वेक्षण होता है, जो इकोनॉमिक सर्वे होता है, यह बजट से ठीक एक दिन पूर्व पेश किया जाता है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। परंतु इस वर्ष का जो यह आर्थिक सर्वेक्षण था यह कब तीन दिन पहले ही पेश कर दिया गया था, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। आमतौर पर यह बजट से ठीक एक दिन पूर्व पेश किया जाता है, परंतु 2020-21 का जो आर्थिक सर्वेक्षण था यह तीन दिन पहले ही पेश कर दिया गया था। ये फैक्ट आपको याद रखना है। तथा इस वर्ष की थीम इसकी थी सेविंग लाइफ्स एंड लिवलीहुड्स, जिसे आप याद रखिएगा, थीम इंपॉर्टेंट है। तथा इसको पेश किसने किया, इसको तैयार सॉरी इसको तैयार किसने किया, तो यह जो आर्थिक सर्वेक्षण यह तैयार किया जाता है जो हमारे मुख्य आर्थिक सलाहकार होते हैं उनके मार्गदर्शन में आर्थिक मामलों के विभाग के द्वारा। तो इसे आप याद रखिएगा, जो हमारे मुख्य आर्थिक सलाहकार होते हैं उनके मार्गदर्शन में जो है हमारा जो आर्थिक मामलों का विभाग होता है उसके द्वारा जो है आर्थिक सर्वेक्षण तैयार किया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, वर्तमान में हमारे मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं कृष्णमूर्ति वी सुब्रमण्यम, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद जो पहला आर्थिक सर्वेक्षण था 1950-51 में पेश किया गया था। उसके बाद 1964 तक जो आर्थिक सर्वेक्षण था यह आम बजट के साथ ही पेश किया जाता था, परंतु 1964 के बाद यह आम बजट के एक दिन पूर्व पेश किया जाने लगा था। ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। इसके बाद जो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 से बन सकते थे उसको अब हम आगे के स्लाइड में डिस्कस करेंगे। ये तो कुछ बेसिक जानकारी तो जो आपको याद रखनी चाहिए। इसके बाद हम कुछ अब फैक्ट को देखेंगे, कंसिडर करेंगे यहाँ पे जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो पहला चीज़ आप याद रखिएगा, 2020-21 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वर्ष 2020 में जो है भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक पार्टनर था चीन, जिसे आप याद रखिएगा लगभग सतहत्तर दशमलव सात बिलियन डॉलर का व्यापार किया गया था भारत और चीन के मध्य। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा दूसरे नंबर पर था अमेरिका, सेकेंड रैंक पर था अमेरिका। इसके बाद आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार भारत का सबसे ज़्यादा आयात, और भारत ने जो है सबसे ज़्यादा आयात कहाँ से किया, तो चीन से, फिर अमेरिका से, फिर यूएई से, फिर हांगकांग से, यानी कि भारत जो है सबसे ज़्यादा आयात कहाँ से करता है? सबसे पहले पे चीन था, फिर अमेरिका था, फिर यूएई था और फिर हांगकांग था। वहीं अगर हम भारत सबसे ज़्यादा निर्यात कहाँ से करता है, कहाँ करता है, इसकी बात करें तो निर्यात सबसे ज़्यादा भारत करता है अमेरिका को, फिर आपका चीन को, फिर यूएई को और फिर हांगकांग को। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है, भारत सबसे ज़्यादा आयात किस देश से करता है और भारत सबसे ज़्यादा निर्यात किस देश को करता है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार भारत में सबसे ज़्यादा एफडीआई सेवा क्षेत्र के कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर में आया था। तो आप याद देखिएगा जो सबसे ज़्यादा एफडीआई था, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट था, वह सर्विस सेक्टर के कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के सेक्शन में आया था। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। दोस्तों बोलने में मुझे कुछ दिक्कत हो रही है, यहाँ पे मुझे मेरे मुंह में कुछ छाला पड़ गया है, छाले की वजह से मैं ठीक से बोल नहीं पा रहा हूँ। तो अगर आपको समझने में कोई परेशानी हो रही होगी तो आप हमें कमेंट, कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। मैं इस वीडियो को जब मेरा <clears throat> जो मुंह है पूरी तरह से ठीक हो जाएगा तब मैं इस वीडियो को दोबारा से रिकॉर्ड कर दूंगा। अगर आपको समझने में कोई परेशानी हो रही होगी तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट है, और आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार भारत में सबसे ज़्यादा एफडीआई जो है सिंगापुर से आया, ये भी फैक्ट इंपॉर्टेंट है। जो <clears throat> आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 है उसके अनुसार भारत में जो सबसे ज़्यादा एफडीआई है वो सिंगापुर से आया था, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा किस क्षेत्र में आया था, तो सेवा क्षेत्र के computer software and hardware section में आया था, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा देश पूछे तो सिंगापुर से सबसे ज़्यादा एफडीआई यानी कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश आया था सिंगापुर से भारत में सबसे ज़्यादा। इसके बाद गुजरात राज्य में अगर राज्य की बात करें तो गुजरात, भारत के गुजरात राज्य में सबसे ज़्यादा एफडीआई आया था, इसे भी आप याद रखिएगा। जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश था वह <clears throat> Bharat के गुजरात राज्य में सबसे ज़्यादा आया था 2020-21 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार। इसके बाद भारत से सबसे ज़्यादा प्रवासी किस देश को जाते हैं, तो यूएई को सबसे ज़्यादा जाते हैं, फिर अमेरिका को जाते हैं और फिर सऊदी अरब को जाते हैं। यानी कि भारत से सबसे ज़्यादा जो प्रवासी हैं वे कहाँ को जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा प्रवासी भारत से जाते हैं <clears throat> संयुक्त अरब अमीरात को, फिर जाते हैं अमेरिका को और फिर जाते हैं सऊदी अरब को। इसके बाद विदेशी पर्यटक भारत में सबसे ज़्यादा किस देश से आते हैं, तो सबसे ज़्यादा अमेरिका और बांग्लादेश से आते हैं, फिर अमेरिका से आते हैं और फिर ब्रिटेन से आते हैं। तो यानी कि सबसे ज़्यादा जो विदेशी पर्यटक हैं भारत में आते हैं बांग्लादेश से, फिर यूएसए से और फिर यूनाइटेड किंगडम से। इसके बाद विदेशी पर्यटक सबसे ज़्यादा किस राज्य में आते हैं भारत के, तो तमिलनाडु में, फिर महाराष्ट्र में और फिर उत्तर प्रदेश में। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद हाल ही में जो नई एजुकेशन पॉलिसी आई है वह कितने साल बाद आई है, तो 34 साल बाद आई है। 1986 में इससे पहले आई थी और 1986 के बाद ये 34 साल बाद दोबारा से लाई गई है नई एजुकेशन पॉलिसी। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। लगभग 2020 में इसके 34 साल पूरे हो गए हैं। अगला है और भारत में प्रति व्यक्ति आय सबसे ज़्यादा किस राज्य की है? तो गोवा में जो है सबसे ज़्यादा प्रति व्यक्ति आय है, फिर सिक्किम की है और फिर दिल्ली की है। तो आप ध्यान दीजिएगा <clears throat> जो प्रति व्यक्ति आय है सबसे ज़्यादा भारत में गोवा में है, फिर सिक्किम में है और फिर दिल्ली में है। इसके बाद सबसे कम प्रति व्यक्ति आय की बात करें तो सबसे कम जो प्रति व्यक्ति आय है आपको मिलेगी बिहार में, फिर उत्तर प्रदेश में और फिर झारखंड में, जैसे आप याद देखिएगा। उसके बाद अगर हम फॉरेक्स रिजर्व की बात करें तो दुनिया में सबसे ज़्यादा जो फॉरेक्स रिजर्व यानी कि विदेशी मुद्रा का जो भंडार है वह चीन के पास है और भारत का चौथा स्थान है विदेशी मुद्रा के भंडार के मामले में। भारत का चौथा स्थान है पूरे विश्व में और चीन का पहला स्थान है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए भारत में सबसे ज़्यादा जो आयात की जाने वस्तु और मद है क्या है, तो यानी कि भारत सबसे ज़्यादा क्या चीज़ें अपने पास मंगवाता है, तो भारत सबसे ज़्यादा आयात करता है पेट्रोलियम क्रूड का, उसके बाद पेट्रोलियम उत्पाद का, फिर सोना का, फिर टेलीकॉम का, फिर और टेलीकॉम उपकरण के बाद फिर कोयला की, ये चीज़ें भारत सबसे ज़्यादा दूसरे देशों से मंगाता है। वहीं अगर हम दूसरे देशों को निर्यात करने की बात करें, भारत दूसरे देशों को सबसे ज़्यादा भेजता क्या है, तो निर्यात के मामले में और पहले नंबर पे है पेट्रोलियम उत्पाद, उसके बाद औषधि फार्मूलेशन, फिर मोती व बहुमूल्य पत्थर, उसके बाद लोहा व इस्पात, ये चीज़ें हैं जो भारत सबसे ज़्यादा निर्यात करता है। और ऊपर चीज़ें मैंने देखी भारत जो सबसे ज़्यादा आयात यानी कि मंगाता है अपने पास, तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। इसके बाद एम एस एम यानी कि micro small and medium industries की जो परिभाषा है वो नई परिभाषा दी गई है इस आर्थिक सर्वेक्षण में, तो इसको भी देख लीजिए। तो माइक्रो इंडस्ट्री यानी कि लघु उद्योग हम किसको कहते हैं, तो जिसका इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से कम हो और टर्नओवर एक साल में पाँच करोड़ से कम हो, उसको हम कहेंगे माइक्रो इंडस्ट्री। उसके बाद अगर हम स्मॉल इंडस्ट्री की बात करें तो जिसका इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से लेकर दस करोड़ के बीच हो और टर्नओवर पाँच करोड़ से लेकर पचास करोड़ के बीच हो, उसको हम कहते हैं स्मॉल इंडस्ट्री। और <clears throat> मीडियम इंडस्ट्री हम किसे कहते हैं, तो जिसका इन्वेस्टमेंट दस करोड़ से लेकर बीस करोड़ के बीच हो और टर्नओवर पचास करोड़ से लेकर सौ करोड़ के बीच हो, उसको हम कहते हैं मीडियम इंडस्ट्री। तो डिफिनेशन आप याद रखिएगा, ये डिफिनेशन नई आर्थिक मतलब जो नया पेश किया गया था आर्थिक सर्वेक्षण, उसमें यह नई डेफिनेशन दी गई थी एम एस एम ई की, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तो यह कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट थे जो आर्थिक सर्वेक्षण से जुड़े हुए थे, जो आपके एग्जाम के लिए कुछ रिलेवेंट हो सकते थे, तो इनको आप एक बार देख लीजिएगा एग्जाम जाने एग्जाम में जाने से पूर्व। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.